हाई, वेलकम तो माईशनल, इस बीडियो में सॉल करें क्रिशन नबर 7 7 आपकर आए, construct if possible, a quadrilateral ABCD given AB is equal to 6 cm, BC is equal to 3.7 cm CD is equal to 5.7 cm and AD is equal to 5.5 cm and BD is equal to 6.1 cm give reasons for not being able to construct it if you cannot तो देखिये, पहली नंबर की यदि आप इसको construct कर सकते हैं तो construct कर लिजिए, यदि नहीं कर सकते हैं तो आप reason बताईए कि क्यों नहीं कर सकते हैं इस question का कहने का मतलब यही है तो हम लोगों ने यहाँ पर पहले क्या किया? rough sketch ड्रा कर लिया This is a rough sketch, right? तो यहाँ पर 4 sides पता आपको है और एक diagonal भी पता है So we can start from any of the sides तो हम लोग पहले a-b से start करेंगे और बनाना से start करेंगे, ठीक है? ओके, तो अब हमने ले लिया a-b 6 cm Let us level it a-b यह आपका है 6 cm अब यहाँ से देखे, a को center मान करके हम 5.5 cm का radius ले करके एक r खीचेंगे और b से b को center मान करके 6.1 cm का radius ले करके दूसरा r खीचेंगे जो d point पर intersect करेंगे, ठीक है? दोनों के दोनों तो let us find this point d तो हमने find कर लिये यहाँ पर point d अब join कर देंगे a-d and b-d अब करना क्या है? d को center मान करके 5.7 cm का radius ले करके एक r खीचेंगे और दूसरा r खीचेंगे b point को center मान करके और radius लेंगे 3.7 cm और दूसरा r खीचेंगे और यह दोनों arc जो है c point पर intersect करेंगे, तो let us हमें यह cross section point मिल गया है, intersection point और यह आपका है c और जो हैनी कर देंगे dc and bc तो हम देख रहे हैं कि हमने construct कर लिया, यहाँ पर कोई भी प्राड़म नहीं होई, इसका मतलब कि यह construct किया जा सकता है इसलिए हमने construct कर लिया तो यहाँ पर कुछ reason देने की जूरत नहीं है कि हमने construct कर लिया है यदि हम construct नहीं कर पाते हैं, तो reason देना पड़ता कि क्यों नहीं कर पा रहे हैं तो मतलब कि हमें कोई प्राड़म नहीं है हमने construct कर लिया है बस हम इसको level कर देंगे चलिए level कर देते हैं a b आपका 6 हो गया b c आपका हो जागा 3.7 ठीक है तो हमने यह drag कर लिया है तो इदि आपको अच्छा लगा यह construction तो like कर दिजिएगा दोस्वों share कर दिजिएगा आपने subscribe यह दिन ही किया subscribe कर लिजिए क्योंकि तब ही मैं आपसे मिल सकता हूँ दुबारा जब ही मैं वीडियो डालता हूँ तो आप देख सकते हैं thank you so much for watching bye